स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है कि the ratio of frequencies of two pendulums are 2:3, then their lengths are in ratio. देखो, दो सिंपल पेंडुलम यहाँ पे लेना है और दोनों को SHM कराना है, तो उनका जो टाइम पीरियड होता है सबको पता होगा कि सर टाइम पीरियड जो होता है वो 2 pi root under L by G होता है, जहाँ टी टाइम पीरियड है, एल लेंथ है, जी ग्रेविटी है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि time period is directly proportional to root L। क्यों? क्योंकि gravity is a constant term, 2 pi is also a constant term, so time period is directly proportional to root L। तो अगर टाइम पीरियड रूट एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो ऐसा भी कहा जा सकता है कि T square is directly proportional to L। अब इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो T1 by T2 का whole square is equal to L1 by L2 लिख सकते हैं हम। एक मिनट, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी बोला है तो इसको तुम चेंज करो पहले। टाइम पीरियड को बोलते हैं 1 by frequency, so time period को बोलते हैं 1 by frequency is equal to 2 pi root under L by G। तो अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो टाइम पीरियड तो directly proportional to root L था, लेकिन frequency is inversely proportional to root L। ठीक है, frequency is inversely proportional to root L, या ऐसा कह लो कि 1 by F is directly proportional to root L, दोनों बात बराबर है। क्यों? क्योंकि ये रूट एल और ये फ्रीक्वेंसी आपस में इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये तुमको यहाँ पे ध्यान देना है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम मान लो ऐसा लिखते हैं कि 1 by F square is directly proportional to L, तो कोई दिक्कत नहीं, दोनों तरफ स्क्वायर किया जा सकता है। इतना लिखने के बाद हम क्या करेंगे, 1 बाई F1 का whole square is proportional to L1 and 1 by F2 का whole square is proportional to L2। दोनों पेंडुलम के लिए फ्रीक्वेंसी का रेशियो पता था, इसीलिए ऐसा कर रहे हैं। अब इनको डिवाइड कर दो, तो डिवाइड करोगे तो F1 square तो नीचे होगा, F2 square reciprocal होकर के ऊपर आ जाएगा और इधर में आ जाएगा L1 by L2। तो अभी भी देखो तुम अगर, तो तुमको इस इक्वेशन में दिखेगा कि F2 F2 L2 F1 L1 inversely proportional है। अब F1 by F2 का वैल्यू दिया हुआ है 2/3, F1 by F2 का वैल्यू 2/3 यहाँ पे गिवन है, तो F2 by F1 क्या हो जाएगा 3/2, तो 3/2 का whole square is equals to L1 by L2। कहने का मतलब कि L1 by L2 का जो वैल्यू आएगा वो 9/4 यहाँ पे निकल करके आ जाएगा। तो I hope आप ये क्वेश्चन समझ पाएंगे। Thank you.